नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manojcomics की एक और मज़ेदार comics, CHANDI KA PUTLA। CHANDI KA PUTLA, लेखक BIMAL CHATTERJEE, कला PRADEEP SONI। एक गांव में कुंदन नाम का एक नेक, दयालु व बहादुर लकड़हारा अपनी बूढ़ी मां के साथ रहा करता था। एक बार जब वह जंगल में लकड़ियां काटने गया तो वहां उसकी मुलाकात चंद्रमणि नामक एक मांत्रिक से हुई। मांत्रिक ने अपने एक काम को करने के बदले खूब सारा धन देने की उससे पेशकश की। फिर कुंदन के तैयार होने पर वह उसे एक मायावी घोड़े पर बैठाकर एक नदी के किनारे ले गया। वहां उसने कुंदन को बताया कि उसे उस नदी के भीतर बसी स्वर्ण नगरी में जाकर वहां से तीन अमूल्य वस्तुएं, सोने की कुल्हाड़ी, चांदी का पुतला और हीरे की खोपड़ी लानी है। उसके बाद उसने कुंदन को अपनी मंत्र शक्ति से एक छोटा सा पुतला बनाया और स्वर्ण नगरी के राजा के पास पहुंचा दिया। वहां पहुंचकर कुंदन अपने पूरे आकार में आया और काफी संकटों और बाधाओं का सामना करने के पश्चात तीन वस्तुओं में से दो वस्तुएं, सोने की कुल्हाड़ी और हीरे की खोपड़ी को प्राप्त करने में सफल हो गया। लेकिन जब तीसरी वस्तु यानी चांदी का पुतला को प्राप्त करने के लिए एक कमरे में पहुंचा तो वहां चांदी के पुतले को एक सात फनों वाले विशालकाय अजगर के सिर पर रखे देख वह आश्चर्यचकित हो उठा। अब आगे। अभी कुंदन सात फनों वाले उस विशालकाय अजगर के सिर पर रखे चांदी के पुतले को निहार ही रहा था कि अजगर मनुष्य की वाणी में गरज उठा, कौन है रे तू और यहाँ मौत के मुंह में क्यों आया है? जल्दी से मेरे प्रश्नों का उत्तर दे और यहाँ से भाग जा, वरना मैं तुझे जिंदा ही निगल जाऊंगा। मेरा नाम कुंदन है और मैं यहाँ तीन वस्तुएं प्राप्त करने आया था, जिनमें से दो वस्तुएं मैंने प्राप्त कर ली हैं और तीसरी व अंतिम वस्तु चांदी का पुतला जो तुम्हारे सिर पर मौजूद है, उसे भी प्राप्त करके ही मैं यहाँ से लौटूंगा। सुनकर अजगर क्रोध से पुनः दहाड़ उठा, क्या कहा? चांदी का पुतला प्राप्त करने आया है? अरे मूर्ख छोकरे, क्या तुझे अपने प्राणों का मोह नहीं जो मौत से टकराने के लिए तैयार नजर आ रहा है? मुझे ना मौत का भय है और ना ही प्राणों का मोह। मैं जो कुछ एक बार सोच लेता हूँ उसे पूरा करके ही छोड़ता हूँ। अगर अपनी भलाई चाहते हो तो अपने आप ही वह पुतला मेरे हवाले कर दो। अरे मूर्ख, अपनी जवानी पर नहीं तो कम से कम अपनी माँ के बुढ़ापे पर तो रहम खा। तेरी बूढ़ी माँ तेरे मरने के पश्चात क्या करेगी, क्या यह भी कभी सोचा है तूने? गली गली भीख मांगेगी और दर दर की ठोकरें खाकर आखिरकार एक दिन दम तोड़ देगी। न जाने मुझे क्यों उस पर तरस आ रहा है। जा, तुझे छोड़ देता हूँ, भाग जा यहाँ से और जाकर उसकी सुध ले, वह तेरी ही बाट जोह रही होगी। कुंदन अपनी माँ के बारे में सोचकर एकाएक ही विचलित हो उठा। उसे लगा जैसे उसकी दम तोड़ती माँ उसे पुकार रही हो। मेरे बेटे, कहाँ हो तुम? वापस लौट आओ। माँ, मैं आ रहा हूँ माँ। और भाव विह्वल होकर कुंदन वहां से लौट ही जाने वाला था कि किसी अदृश्य शक्ति ने जैसे उसे सचेत किया।
सावधान कुंदन, यह दुष्ट अजगर तुम्हें अपने मायावी जाल में फंसाकर मार डालने के चक्कर में है। अपनी भावनाओं को काबू में करो और इसे समाप्त कर चांदी का पुतला हासिल कर लो। ओह! कुंदन ने तुरंत संभलने की कोशिश की, परंतु तब तक उसे काफी देर हो चुकी थी। उफ, दम घुट रहा है और हड्डियां चटक रही हैं। जल्दी ही कुछ नहीं किया तो मारा जाऊंगा। तभी उसे अपने हाथ में थमी तलवार का ध्यान आया और खचाक, जख्मी हो अजगर ने कुंदन को बंधन मुक्त कर दिया। आजाद होते ही कुंदन पागलों के समान उस पर तलवार से वार करने लगा, जिससे अजगर के शरीर से खून इस तेजी से निकला कि कुंदन उसमें डूबने लगा। अजगर को मारने के पश्चात कुंदन ने बड़ी मुश्किल से उस चांदी के पुतले को अपने कब्जे में किया। बस अब निकल चलूं, वरना शीघ्र ही इस खून की नदी में डूबकर मर जाऊंगा। लेकिन जैसे ही वह अजगर वाले कमरे से बाहर निकला, वह रहा, पकड़ो पकड़ो, बचकर न जाने पाए। अरे सैनिक, इन्हें मेरी यहाँ पर मौजूदगी का कैसे पता लगा? ज्यादा सोचने समझने का मौका नहीं था, अतः कुंदन ने पुतले को जल्दी से अपने वस्त्रों के भीतर छिपाया और एक तरफ भाग खड़ा हुआ। पकड़ो, मारो, शीघ्र ही। आहा, वह किसी कमरे का ही द्वार मालूम पड़ता है। सैनिकों से पीछा छुड़ाने के लिए मुझे कुछ समय के लिए वहीं छिप जाना चाहिए। लेकिन जैसे ही वह उस कमरे में प्रविष्ट हुआ, समूचा कमरा बुरी तरह हिलने डुलने लगा। अरे! कुंदन ने संभलने की लाख कोशिश की, लेकिन वह संभल नहीं पाया और धड़ाम से फर्श पर गिरकर किसी गेंद की तरह इधर उधर लुढ़कने लगा। उफ, यह क्या माजरा है, संभलने का मौका ही नहीं मिल रहा है। तभी पीछा करते सैनिक भी द्वार पर आ पहुंचे, लेकिन न जाने क्यों उन्होंने भीतर घुसने की कोशिश नहीं की, बल्कि द्वार पर ही खड़े होकर शोर मचाने लगे। दुष्ट, चुपचाप अपने आप को हमारे हवाले कर दो, वरना तुम्हारी लाश के टुकड़े टुकड़े कर चील और भयानक जानवरों को खिला दिया जाएगा। पकड़ लो और मार डालो। वे भयभीत से लग रहे हैं और भीतर घुसने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, जरूर कोई विशेष बात लगती है। तभी एक भयानक आवाज के साथ एक तरफ की दीवार बीच में से फट गई और उसी के साथ न केवल कमरे का हिलना बंद हो गया, बल्कि द्वार पर खड़े सैनिक भी गायब हो गए। शुक्र है, लुढ़कनियां खाने से तो मुक्ति मिली, लेकिन वह दीवार अपने आप कैसे फट गई और द्वार पर खड़े सैनिक कहाँ गायब हो गए? तभी अरे बाप रे, अब मौत निश्चित है। कुंदन तुरंत ही अपना बचाव नहीं कर पाया। उफ और आह! अपने शिकार को जमीन पर धराशायी होते देख सभी जानवर भयानक गर्जना करते हुए उसकी ओर बढ़े। हे प्रभु, अब तू ही मदद कर। ठीक उसी समय ऊपर से पानी की एक तेज धार उसके ऊपर पड़ने लगी। अरे, यह पानी छत से कैसे आ रहा है? पलक झपकते ही उस तेज धार ने किसी समुद्र का रूप धारण कर लिया और कुंदन को बहाकर तेजी से एक ओर ले जाने लगा। यह देख जानवरों ने तैरते हुए भी उसे दबोचना चाहा, लेकिन उनका यह प्रयास विफल ही साबित हुआ, जबकि वह अथाह पानी का बहाव अब भी कुंदन को तेजी से एक और बहाए लिए जा रहा था। डूबने से बचने के लिए वह घंटों तैरता रहा, लेकिन अंत में जब वह थककर चूर हो गया, आह, लगता है अब नहीं बचूंगा और इसी चमत्कारी समुद्र में डूबकर मर जाऊंगा। तभी उसे तीनों अद्भुत वस्तुओं का ध्यान आया। क्यों ना मरने से पहले उन तीनों वस्तुओं को एक बार देख लूं जिनको हासिल करने के लिए मुझे अपनी जान की बाजी लगानी पड़ी है। और कुछ सोचकर उसने सर्वप्रथम चांदी के पुतले को अपने वस्त्रों से निकाला और तैरते हुए ही उसे उलट पलट कर देखने लगा। कितना सुंदर और अद्भुत है यह पुतला। काश मरने से पहले मुझे इसकी विशेषता के बारे में पता चल जाता तो इस तरह बेमौत मरने का इतना दुख ना होता। सहसा पुतले को देखते देखते उसका हाथ उसकी आंखों से छू गया और उसी के साथ जैसे चमत्कार हुआ। अरे, इसकी आंखें तो जिंदा इंसानों की तरह सजीव हो उठी हैं। अभी कुंदन आश्चर्य से पुतले की इस तब्दीली के बारे में सोच ही रहा था कि एकाएक पुतला बोल उठा, स्वामी, गुलाम चंडालू आपकी सेवा में हाजिर है। कहिए, मेरे लिए क्या आज्ञा है? आपके आदेश पर मैं आपकी तीनों लोगों की विपत्ति चुटकी बजाते ही दूर कर सकता हूँ। बताइए, कौन से लोक की विपत्ति आप पर आई है? कुंदन पुतले के मुंह से इंसानी बोली सुनकर पहले तो चकराया, लेकिन फिर कुछ सोचकर बोला, भाई, यदि तुम वास्तव में सच कह रहे हो तो सबसे पहले मुझे इस विपत्ति से निकालो। घंटों हो गए तैरते हुए, लेकिन किनारे का कहीं नामो निशान तक नजर नहीं आ रहा। मालिक, यह तो मेरे बाएं हाथ का काम है, आप मुझे कसकर पकड़ लीजिए और फिर देखिए मेरा कमाल। और कुंदन ने पुतले के कहे अनुसार जैसे ही उसे कसकर पकड़ा, वाह, यह तो वास्तव में ही चमत्कारिक निकला और अनजाने में ही मुझे इसकी विशेषता का पता चल गया। थोड़ी ही देर बाद पुतला एक बहुत ही सुंदर बाग में उतरा। आहा, कितना सुंदर बाग है! इस शांत जगह पर अब मैं आनंद से कुछ समय बिता सकता हूँ। स्वामी, मेरे लिए और क्या आज्ञा है? भाई, मुझे बड़े जोरों से भूख लगी है, क्या तुम मेरे लिए कुछ खाने का भी इंतजाम कर सकते हो? क्यों नहीं मालिक, अभी लीजिए। पुतले ने पहले आकाश की ओर हाथ उठाया, फिर घास की तरफ हाथ करके घुमाया। अगले ही पल, वाह, देखते ही देखते कुंदन के सामने 108 नाना प्रकार के स्वादिष्ट भोजन से सजी थालियां सज गई। भोजन हाजिर है स्वामी, मेरे लिए कोई और आज्ञा हो तो कहिए। बस भाई, जब जरूरत होगी तुम्हें कष्ट दूंगा, अब तुम जाओ। जो आज्ञा स्वामी की। कुंदन ने पहले पुतले की तरफ देखा, अब पुतले की आंखें निर्जीव हो चुकी थी। आश्चर्यजनक है। फिर कुंदन ने पुतले को पुनः अपने वस्त्रों में छुपाया और भोजन करने में जुट गया। भोजन करने के पश्चात उसने झरने का मीठा पानी पिया। क्योंकि आज काफ़ी दिनों बाद उसे पेट भर स्वादिष्ट भोजन नसीब हुआ था, इसलिए उसे तुरंत ही नींद सताने लगी और वह एक वृक्ष की छांव में लेटकर गहरी नींद सो गया। न जाने वह कब तक सोता रहा। फिर अचानक ही एक हल्का सा शोर सुनकर उसकी नींद टूट गई। ओह, सैनिक लगता है मेरी ही खोज में है। तभी सैनिकों की भी दृष्टि उस पर पड़ी। अरे, वह रहा दुष्ट, देखो कितने आराम से बैठा हुआ है, जल्दी पकड़ो और मार डालो उसे।
चूंकि उसके पास इस समय उन सैनिकों से मुकाबला करने के लिए कोई हथियार नहीं था, अतः वह सोने की कुल्हाड़ी को ही निकालकर मुकाबला करने के लिए उठ खड़ा हुआ। इस कुल्हाड़ी से ज़्यादा देर तक उनका मुकाबला तो नहीं किया जा सकता, लेकिन मजबूरी है। लेकिन सैनिकों के निकट पहुंचने पर कुंदन ने उनका मुकाबला करने के लिए जैसे ही कुल्हाड़ी हवा में उठाई, उसमें से तीव्र चमत्कार किरणें निकलकर सैनिकों के ऊपर पड़ने लगी। आह, उफ, हाय, अरे यह कैसा चमत्कार हो रहा है। अगले ही पल सभी सैनिक धुआं बनकर वहां से अदृश्य हो गए। यह देख कुंदन मन ही मन फूला न समाया। हम्म, तो यह है इस चमत्कारी कुल्हाड़ी की विशेषता। चलो अच्छा हुआ जो इसकी भी विशेषता का पता मुझे समय रहते चल गया। अब मैं किसी भी मुसीबत से निपटने में सक्षम हूँ, अतः मुझे अब इस देश से निकालने का कोई उपाय करना चाहिए। और कुछ सोचकर वह अंदाजे से उस स्थान की ओर चल पड़ा जहां चंद्रमणि और वह नदी से नीचे उतरे थे। मार्ग में दो चार स्थानों पर उसकी मुठभेड़ स्वर्ण नगरी के सैनिकों से और हुई, परंतु उस जादू की कुल्हाड़ी के प्रकोप से कोई नहीं बच सका और वह सकुशल उसी स्थान पर पहुंच गया। यहाँ तक तो मैं पहुंच गया, लेकिन यहाँ से बाहर निकलने का रास्ता तो मुझे मालूम ही नहीं और ना ही चंद्रमणि ने इस संबंध में मुझे कुछ बताया है। अब क्या करूं? तभी उसे उस छड़ी का ध्यान आया जिसके वश में स्वर्ण नगरी के राजा के महल का एक पहरेदार राक्षस था। उसने तुरंत वह छड़ी निकाली और उसे तीन बार जमीन पर पटका। तुरंत ही, क्या आज्ञा है मालिक? मुझे इस नदी के ऊपर ले चलो, जल्दी करो। मालिक, ऊपर तक तो मैं आपको पहुंचा सकता हूं, लेकिन ऊपर मैं आपकी कोई सेवा नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि मेरी शक्ति इसी नदी तक सीमित है। कोई बात नहीं, तुम मुझे इस नदी के बाहर तक ही पहुंचा दो, उसके बाद तुम आज़ाद होंगे। मैं यह छड़ी तुम्हें सौंप दूंगा। सुनकर राक्षस प्रसन्नता से भर उठा और घुटनों के बल बैठता हुआ बोला, मालिक, आप बहुत ही अच्छे व्यक्ति हैं, मैं आपका सदा आभारी रहूंगा। आइए अब आप मेरे कंधे पर बैठ जाइए। ठीक है। फिर कुंदन के कंधे पर बैठते ही राक्षस उड़ चला और पलक झपकते ही नदी से निकलकर किनारे पर आ खड़ा हुआ। वहां चारों ओर गहन अंधकार छाया हुआ था। लो भाई, यह लो अपनी छड़ी, आज से तुम आजाद हो। मालिक, मेरे अच्छे मालिक, मैं तुमको बहुत समय तक याद रखूंगा, कहकर राक्षस वहां से अदृश्य हो गया। कुंदन ने अंधेरे में चारों ओर चंद्रमणि की तलाश में नजरें दौड़ाई, लेकिन चंद्रमणि उसे कहीं भी नहीं दिखाई दिया। अब इतनी रात में चंद्रमणि को कहाँ तलाश करता फिरूंगा? चलकर रात किसी सुरक्षित गुफा में गुजारूं, फिर सुबह होने पर उसे खोजूंगा। फिर एक सुरक्षित सी गुफा ढूंढकर वह उसके भीतर जा लेटा।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
धन्यवाद।